Welcome back everyone, आप देख रहे हैं SR Motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bajaj Pulsar 150 के बारे में। जी हाँ, वही पुराने iconic लुक्स और आज भी ये देखने में आउटडेटेड नहीं लगते हैं और इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है मार्केट में आज भी। तो आज की वीडियो में हम देख लेते हैं कि Bajaj Pulsar 150 में इतने टाइम के बाद मैं इसका रिव्यू कर रहा हूँ, क्या-क्या चेंजेस हुए हैं, क्या आज भी ये एक वर्थ it Motorcycle है 150cc segment में ख़रीदने की, और क्या ये एक बेहतर Motorcycle है या नहीं, या बजाज के ही लाइनअप में जो N150 है उससे इसमें क्या डिफरेंसेस हैं, या वो ज़्यादा बेहतर Motorcycle है। इन सारे सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं इसी वीडियो में। भोपाल में अगर आपको बजाज की किसी भी व्हीकल की टेस्ट ड्राइव चाहिए हो तो सुरजीत बजाज से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको अभी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रही हैं। सबसे पहले हम प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। ये इसका twin disc split seat model है जिसमें आपको डिजिटल मीटर मिल जाता है। इसकी जो प्राइस आएगी वो है 1,18,000 रुपीज़ की एक्स शोरूम। अगर आप इसके नीचे वाले मॉडल पर जाते हैं तो उसमें आपको सिंगल डिस्क मिलेगी, सिंगल सीट मिलेगी और ब्लूटूथ मिल जाएगा। उसकी जो प्राइस है 1,13,000 रुपीज़ की एक्स शोरूम आपको मिल जाती है। तो रिव्यू से हम स्टार्ट करते हैं और जल्दी से आपको इसका एग्जॉस्ट नोट सुना देता हूं सबसे पहले, बिकॉज Pulsar 150 का एग्जॉस्ट नोट लोगों को बहुत पसंद है। इसका एग्जॉस्ट नोट आज भी नॉस्टैल्जिक है। जब मैं बहुत छोटा सा था तब भी मैंने ये बाइक्स देखी थी और तब भी इसमें से वही तरीके की आवाज़ आती थी जो आज आ रही है। और इसका इंजन, अगर आप कंफ्यूज हैं कि N150 जैसा ही सेम इंजन है तो सेम इंजन नहीं है, ये डिफरेंट इंजन है। राइडिंग पोस्चर के बारे में हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं इस पर बैठ जाता हूँ। इसकी सीट हाइट है 785 mm की। शॉर्ट राइडर्स के लिए बहुत कंफर्टेबल Motorcycle रहने वाली है। मेरी हाइट है 5 फुट 8 इंच और मैं इस पर आराम से बैठा हुआ हूँ, आराम से फ्लैट फुट कर पा रहा हूँ और नीज बेंड भी हैं। तो जिनकी हाइट ज़्यादा है उनके लिए भी कंफर्टेबल रहेगी, जिनकी हाइट कम है उनके लिए भी कंफर्टेबल रहेगी। बाइक में जो है अभी भी आपको एक बिग बाइक फील आता है। जो क्लिप ऑन्स हैं इसके देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं, कॉकपिट अच्छा लगता है, लेकिन डिजिटल मीटर थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है, जो कि आगे चल के आपको दिखाऊंगा। राइडिंग पोस्चर जो है वो काफ़ी अच्छा बनता है, हैंडल बार काफ़ी नीचे है तो राइडिंग ट्रायंगल आपका थोड़ा सा स्पोर्टी बनता है। रिस्ट पर थोड़ा सा आपके लोड रहेगा इसको चलाते टाइम। फुट पेग्स हल्के से रेयर सेट मिल जाते हैं, लेकिन अनकंफर्टेबल बिल्कुल नहीं है। स्पोर्टी व्हील के साथ साथ आपको कंफर्ट भी इसमें अच्छा मिल जाएगा। ऑब्वियसली ये एक डेली कम्यूटिंग Motorcycle है। फैमिली को लेकर चलना है तो आप पीछे देख सकते हैं काफ़ी जगह मिल जाती है पिलियन के लिए, पिलियन सीटिंग रूम इसमें काफ़ी अच्छा मिल जाता है। अब स्प्लिट सीट सेटअप और इन सब चीज़ों के बारे में जल्दी से मैं कैमरा हाथ में ले लेता हूँ, उसके बाद आपको बाइक दिखाना स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले हम इसकी की से स्टार्ट करते हैं। की बहुत ही बेसिक सी मिल जाती है, थोड़ी और बेहतर मिलती है जिस पे बजाज का लोगो होता तो और अच्छा लगता देखने में। तो की कंपनी ने बहुत ही बेसिक सी दी है, कॉस्ट कटिंग करी है की में। उसके बाद हम इसका जो है इग्निशन टर्न ऑन कर लेते हैं। इग्निशन टर्न ऑन करने के बाद आपको इसके लुक्स दिखा देता हूँ मैं सबसे पहले। तो अगर आप फ्रंट प्रोफाइल से यहाँ से देखेंगे तो आपको वही वुल्फ आई हेडलैम्प आपको मिल जाता है, जो कि लोग हमेशा से पसंद करते हैं। इनफैक्ट मुझे भी ये थोड़ा सा old school and charming design लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है। हैलोजन इंडिकेटर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। सस्पेंशन जो है वो काफ़ी अच्छे बीफी लग रहे हैं, चंकी सस्पेंशन लग रहे हैं। उसके साथ यहाँ पर आपको ये कार्बन फाइबर टेक्सचर मिल जाता है, इसके ऊपर कार्बन फाइबर फिनिश है, नहीं ये इसके ऊपर स्टिकर लगाया हुआ है मडगार्ड पर, तो ये देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है।
उसके बाद जो सस्पेंशन हैं वो काफ़ी बीफी हैं, आपको बता चुका हूँ। अगेन एंड्योरेंस की तरफ से ही आते हैं। डिस्क ब्रेक आपको यहाँ पर मिल जाता है, रेडियली माउंटेड कैलिपर मिल जाता है। एंड टायर के बारे में बात करें 90 बाय 90 17 इंच अलॉय व्हील के साथ आपको टायर मिलता है और बॉडी कलर्ड एक्सेंट्स यहाँ पर आपको व्हील पर मिल जाते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, जो कि अच्छा है इस segment में, डिसेंट है इंडियन स्पीड ब्रेकर्स क्लियर करने के लिए। और उसके साथ ये स्प्लैश गार्ड की तरह भी काम करेगा, जिससे जो स्प्लैशेज हैं, मड स्प्लैशेज, वो इंजन में यहाँ जाकर डिपॉजिट नहीं होंगे। इंजन पर नजर डालेंगे तो आपको दिखेगा इंजन काफी बड़ा है, बाइक में काफी सारी जगह लेकर बैठा हुआ है इंजन कंपार्टमेंट की। उसके बाद यहाँ पर आपको ये 150 की स्टिकरिंग मिल जाती है, जो कि एक नया एडिशन है इसके ग्राफिक्स में। ग्राफिक्स काफी अच्छे दिए हैं कंपनी ने, सटल चेंजेस हैं लेकिन देखने में काफी अच्छे लग रहे हैं एंड स्पोर्टी भी लग रहे हैं साथ में। यहाँ पर आपको ये पल्सर का सिल्वर कलर का थ्री डी एम्बलम मिल जाता है। जो टैंक है इसका हमेशा से बहुत पसंद है मुझे। नॉकिंग साउंड सुनिए आप, क्या सॉलिड बिल्ड क्वालिटी है आज भी। और 15 लीटर्स का टैंक है, 15 लीटर का टैंक, मतलब आपको टैंक रेंज एकदम ज़बरदस्त मिलेगी। माइलेज अप्रॉक्सीमेटली आप इससे जो है एस्टिमेट लगा सकते हैं कि आपको मिल देगी 40-45 के आसपास का। मतलब आजकल की गाड़ियों में 10-12 लीटर का टैंक आ रहा है, लेकिन यहाँ पर बजाज ने आपको जो है 15 लीटर्स का फ्यूल टैंक दिया है। यहाँ पर इसका टैंक पैड मिल जाता है, जो कि अगेन देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। फ्यूल टैंक लिड आपको ये हिंज्ड वाली मिल जाती है, जिसको एक बार खोल के मैं दिखा देता हूँ आपको। चाबी अच्छी होती तो थोड़ा और अच्छा हो जाता काम, लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं। अब हम आ जाते हैं सीट पर। तो सीट आप देखेंगे स्प्लिट सीट सेटअप मिल जाता है। helmet एक बार मैं हटा देता हूं तो आप यहां पर देखेंगे स्प्लिट सीट सेटअप है, कोई ज़्यादा स्टेप अप नहीं है। तो अगर आप सिंगल सीट सेटअप भी लेते हैं ना तो उसमें भी कोई मेजर प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी comfort को लेकर। कोई बस देखने देखने में ये एक कॉस्मेटिक अपडेट काइंड ऑफ समझ सकते हैं आप। तो दिखने में ये जो है ज़्यादा स्पोर्टी फील होती है, लेकिन सीट इसकी बहुत ही लंबी है। और बहुत लंबी सीट होने के साथ साथ क्या फ़ायदा मिलता है आपको कि पिलियन के लिए बहुत अच्छा ये कंफर्टेबल सीट होने वाली है। लेडी पिलियंस के लिए स्पेशली काफ़ी अच्छी चीज़ रहेगी। अगर आप फैमिली को लेकर ट्रैवल करना चाहते हैं या तीन लोग बिठाते हैं, जो कि मैं रिकमेंड नहीं करता, वो भी इसमें काफ़ी अच्छा रहेगा। स्प्लिट ग्रैब रेल्स आपको यहाँ पर मिल जाती है, ट्विन शॉक एब्जॉर्बर्स आपको मिल जाते हैं, मोनोशॉक सस्पेंशन नहीं मिलता जैसे कि honda यूनिकॉर्न या दूसरी कुछ मोटरसाइकिल्स में आपको मिलता है इस segment की या इस प्राइस में। यहाँ पर हैलोजन इंडिकेटर्स एंड बजाज का ही आपको ट्विन आइडेंटिकल टेल लाइट्स आपको मिल जाती हैं, जो कि काफ़ी अच्छी लगती हैं देखने में। रेयर टायर के बारे में बात करें तो 120 बाई 80 का रेयर टायर मिल जाता है। बहुत ज़्यादा चौड़ा टायर तो नहीं है अगर आप पीछे से देखेंगे, लेकिन हाँ लुक्स के साथ प्रपोर्शन में जाता है। उसके बाद जो साइलेंसर है इसका, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ इस तरीके के डिजाइन का मिल जाता है जो कि प्रपोर्शन में लगता है। किक स्टार्टर इंजन में आपको नहीं दिया गया है, किक स्टार्टर हटा दिया है बिकॉज इसमें फ्यूल इंजेक्शन आ गया है। हाँ, सेंटर स्टैंड इसमें जरूर दिया हुआ है, तो वो आपके जो है काम में बिल्कुल आने वाला है, इसकी चेन ल्यूब एंड ऑल ये सारी चीज़ें करने के लिए। बस इंजन के बारे में जल्दी से बात कर लूँ, उसके बाद ऊपर कॉकपिट पे आते हैं। तो 149.5 सीसी का इंजन। अब अगर आप ये समझ रहे हैं कि बजाज के शोरूम में मैं जाऊंगा तो वहां पर मुझे एक ये दिखेगी पल्सर 150 और एक N150 दिखेगी, तो हाँ बिल्कुल आप सही सोच रहे हैं, लेकिन N150 का इंजन डिफरेंट है, इसका इंजन डिफरेंट है। तो इंजन की शेयरिंग दोनों गाड़ियों में नहीं हुई है, इंजन डिफरेंट है, चलने में भी डिफरेंट है, कैरेक्टर भी अलग है। ये चीज़ मुझे एक आपको क्लियर करनी थी। 149.5 सीसी का इंजन है, 14 पीएस की मैक्स पावर है एंड 13.25 न्यूटन मीटर्स का मैक्स टॉर्क है। 5 स्पीड गियरबॉक्स आपको इसमें मिल जाता है। अब हम आ जाते हैं इसके स्विच गियर पर। तो बैकलाइट स्विच गियर आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो स्विच गियर की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी लग रही है। ये सेल्फ स्टार्टर का इसका स्विच है, ये इंजन किल स्विच है। और यहाँ पर इसका जो है, इसके मीटर को कंट्रोल करने के लिए आपको स्विचेस मिल जाते हैं। ये पास लाइट स्विच मिल जाता है, इंडिकेटर एंड हॉर्न मिल जाता है। हॉर्न सुनाना बहुत ज़रूरी है बिकॉज आज भी कंपनी ने इसमें डुअल हॉर्न दिए हुए हैं।
बहुत अच्छा हॉर्न लग रहा है। मतलब आज लोग इसको मतलब उस टाइम भी ना हॉर्न की वजह से भी पसंद करते थे, मुझे अच्छे से ध्यान है। अब हम आ जाते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल पे। तो इंस्ट्रूमेंट कंसोल के साइड में आपको ये पहले तो कार्बन फाइबर फिनिश आपको मिल जाता है, लेकिन इंस्ट्रूमेंट कंसोल जो है इसमें आपको ये ऑल डिजिटल दे दिया है। चलाने में ना मुझे फील उसी वजह से आता था इस गाड़ी में कि इसमें इंस्ट्रूमेंट कंसोल जो है वो एनालॉग मिलता था। एनालॉग का तोड़ ये नहीं है, मैं आपको अभी भी बता दूं। तो मुझे पर्सनली एनालॉग इंस्ट्रूमेंट कंसोल ज़्यादा अच्छा लगता है इसके मुकाबले। यहाँ पर neutral indicator, engine trouble light, ABS warning light, single channel ABS आपको मिलता है, जो कि मैं बताना भूल गया था। और इसको ऑफ करके एक बार हम वापस टर्न ऑन कर लेते हैं तो इसमें गियर पोजीशन इंडिकेटर नहीं मिलता, लेकिन हाँ आपको ओडोमीटर मिल जाता है और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इसमें मिल जाती है। जैसे कि इसको ऑफ करेंगे हम, फिर से ऑन करते हैं तो call alert, SMS alert, battery, ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएंगी। नेविगेशन आपको इसमें नहीं मिलता है, speedometer, tachometer, odometer, fuel gauge, और इसको टॉगल करने के लिए इस बटन से आप कर सकते हैं तो ओडोमीटर चेंज हो जाएगा। ट्रिप ए मिल जाती है, ट्रिप बी मिल जाती है, instantaneous fuel economy, distance to empty आपको इसमें मिल जाता है। उसके साथ ही एवरेज फ्यूल इकॉनमी भी आपको मिल जाती है। वार्निंग में आप एंटर कर सकते हैं, सेटिंग्स में एंटर कर सकते हैं। ये सारे फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं। स्विच गियर की क्वालिटी अच्छी है। कॉकपिट जो है वो देखने में कुछ इस तरीके का लगता है। उसके बाद जब हम इसका राइड रिव्यू करेंगे तो उसके बारे में और डिटेल में बात करेंगे। तो अब हम बात करते हैं क्या फीचर्स इसमें बहुत अच्छे मिलते हैं। तो फीचर्स देखिए डिसेंट मिल जाते हैं, कोई बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फीचर्स नहीं है। Mileage indicator, distance to empty, clock और ये सारे फीचर्स आपको इसमें मिल जाते हैं और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, मोबाइल अलर्ट, ये सब चीज़ें मिल जाती हैं। उसके बाद पीछे की तरफ चलें तो हाँ, एक चीज़ आपको दिखाना भूल गया था कि इसमें यूएसबी चार्जर मिल जाता है। तो आप यहाँ देखेंगे तो इसमें यूएसबी चार्जर है, तो आप मोबाइल अपना चार्ज कर सकते हैं। मोबाइल कनेक्टिविटी के फीचर्स इसमें काफ़ी ज़्यादा दे दिए हैं। एक चीज़ और बताना भूल गया था कि जो इसका क्लच फील है वो थोड़ा सा हार्डर साइड पर है, तो सिटी ट्रैफिक में चलना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। अगर आप दूसरी बाइक से इसको कंपेयर करेंगे तो उनका जो क्लच है वो थोड़ा सा इससे लाइटर साइड पर है। Build quality and fit and finish के बारे में अगर हम बात करें तो अभी मैं बाइक को चलाता हुआ लेके आ रहा था तो मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि बजाज की पल्सर 150 से थोड़ी सी डिफरेंट परफॉर्म कर रही है। किन चीज़ों में? फिट एंड फिनिश में, बिल्ड क्वालिटी में। बिकॉज पुरानी जो पल्सर 150 थी उसमें प्लास्टिक रैटलिंग की थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, रैटल करती थी गाड़ी, ये सब चीज़ें थी, 220 में रैटल करती थी। लेकिन अब वो चीज़ इसमें बहुत मिनिमाइज हो गई है। इंजन का वाइब्रेशन बहुत मिनिमाइज हो गया, वाइब्रेशन ज़्यादा नहीं आ रहा इंजन से। और उसके साथ ही एक चीज़ मैंने और देखी कि बाइक में अभी तक मुझे कहीं फिट एंड फिनिश की कमी महसूस नहीं हो रही। ऐसा नहीं लग रहा कि बाइक कहीं से चीप फील दे रही है या प्लास्टिक की रफ एजेस दिख रही हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हालांकि ये जो पार्ट है ये प्लास्टिक का मिल जाता है, ये टैंक एक्सटेंशन प्लास्टिक का है, लेकिन उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। बिल्ड क्वालिटी आज भी इसकी उतनी स्टर्डी है, मतलब आप टैंक को इसको भी नॉक करेंगे और पुरानी वाली पल्सर के भी टैंक को नॉक करेंगे तो बिल्ड क्वालिटी लगभग सेम ही आपको मिल जाती है, कोई मेजर चेंजेस नहीं है। और आज भी build quality and fit and finish के मामले में मुझे पर्सनली ये बाइक अच्छी फील हो रही है। एक लाख अट्ठारह हज़ार रुपये की प्राइस में क्या आपको इसको खरीदना चाहिए? तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप बजाज की पल्सर N150 चलाएंगे तो मुझे हो सकता है आपको ऐसा लगे कि N150 ज़्यादा बेहतर चल रही है, ज़्यादा स्मूथ इंजन के साथ आती है। उसके बाद आप Honda S P one sixty पर भी जा सकते हैं जो ज़्यादा स्मूथ इंजन के साथ आती है। यूनिकॉर्न भी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है जो ज़्यादा स्मूथ इंजन के साथ आती है। लेकिन इसमें जो है स्पोर्टी फील थोड़ा सा एग्जिस्ट करता है। स्पोर्टी फील अगर आपको चाहिए हो, लंबी सीट चाहिए हो और आज भी ये लुक्स आपको पसंद हैं तो पल्सर 150 एक ऐसी बाइक है जो कि आपको बिल्कुल सेटिस्फाई कर देगी। बाकी अभी 50% चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, 50% नेक्स्ट वीडियो में आएंगी जिसमें हम इसका राइड रिव्यू करेंगे। So guys I hope so इस रिव्यू में आपको Bajaj Pulsar 150 के बारे में काफ़ी सारी डिटेल्स मिल गई होंगी। अगर आपको इसका राइड रिव्यू देखना है कि ये इसमें comfort कैसा है, सस्पेंशन कैसे काम करते हैं, इंजन Performance कैसा है, वाइब्रेशंस हैं कि नहीं, हीटिंग प्रॉब्लम्स हैं कि नहीं, क्लच फील क्या है, इन सब चीज़ों के लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। अगली वीडियो आपको मिलेगी इसके राइड रिव्यू की जिसमें हम इसको इंडियन रोड्स पर टेस्ट करेंगे। I hope so ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करना मत भूलिएगा, SR Motoworld को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइए। So guys thanks for watching, stay tuned, till then wait for my next upcoming interesting videos.